हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले thehundred मेंस के ट्वेल्थ मैच के बारे में, जो कि होने वाला है Manchester original versus Welsh Fire इन दोनों Teams के बीच में। दोस्तों ये मैच आज शाम को सात बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है सोफिया गार्डन्स कार्डिफ। तो दोस्तों ये कार्डिफ का सेकंड मैच होने वाला है और दोनों Teams के बड़े प्लेयर्स खेलने नहीं वाले इस मैच के लिए अवेलेबल नहीं है और कुछ मैचेस में अवेलेबल भी नहीं रहने वाले because वो इंडिया सीरीज़ के लिए जा चुके हैं, ठीक है। तो उनके जगह पे किससे लेना है, कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेस चेंज होगी, उस पर हम लोग फोकस करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले करोगे क्या, सिंपली आपको सबसे पहले हमारे Telegram Channel से हो जाना है ज्वाइन, because इतने सारे मैचेस है आज, टोटल चार हंड्रेड के मैचेस है, plus Pakistan versus West Indies वाला मैच है, तो सब कुछ हम लोग Telegram Channel पे कवर करेंगे। और हाँ, Pakistan versus West Indies match का ऑलरेडी वीडियो आ चुका है, अगर आप लोगों ने अब तक देखा नहीं है तो उसके जाके देख सकते हो, वो भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। दो ऐसे प्लेयर्स मैंने आपको बताए जो आपको ग्रैंड लीग में विन करवा सकते हैं, ठीक है। Telegram Channel से ज्वाइन हो जाओ, Telegram Channel की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। पिच रिपोर्ट की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे एक फ्रेश पिच देखने को, फ्रेश पिच तो नहीं, सॉरी यूज पिच देखने को मिलेगी, because last match जिस पिच पे हुआ था शायद उसी पिच पे ये मैच होना चाहिए। इक्वल बैलेंस जरूर प्रोवाइड करेगी, पिछले मैच में जरूर रन बनते हुए दिखे थे, वही कुछ आपको देखने को इस मैच में भी मिलेगा। स्पिनर्स गेम में आ सकते हैं इस मैच में। लास्ट मैच जो हुआ था वेल्श फायर ने 165 बनाए थे फोर विकेट के नुकसान पे, और साउथर्न ब्रेव ने 147 बनाए थे सेवन विकेट के नुकसान पे। पूरे मैच में पेसर्स को सेवन विकेट्स थी, स्पिनर्स को फोर विकेट्स थी। बट हो सकता है कि इस मैच में आपको स्पिनर्स और भी बेटर करता हुआ करते हुए दिखे, because use pitch पे मैच होगा तो ऑब्वियसली स्पिनर्स को थोड़ा बहुत हेल्प मिलना चाहिए। बाकी बैटिंग आपको यहाँ पे अच्छी होती हुई दिख सकती है। दोस्तों बात करते हैं वेल्श फायर की, तो कुछ इस तरीके से दोस्तों इनकी प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन रहेगी। अपने दोनों के दोनों मैचेस इन्होंने जीते अब तक हंड्रेड में, तो एक अच्छी स्ट्रॉन्ग टीम लग रही है। बट इनका जो बड़ा प्लेयर है जॉनी बेस्टो, ये ऑलरेडी रिटर्न जा चुके हैं इंडिया के अगेंस्ट जो टेस्ट सीरीज है उसके लिए, तो आपको अवेलेबल नहीं रहेंगे, ठीक है। तो ओपन कौन करेगा, टॉम बेंटन के साथ मेरे हिसाब से डेविड लॉयड ओपन कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे ल्यूस do ploy open कर सकते हैं। तो देख के चलना कौन ओपन करेगा, हमें फाइनल पता चलेगा Telegram Channel पे, मैं आपको बता दूंगा प्लेइंग इलेवन आने के बाद। बाकी लगभग प्लेइंग इलेवन यही रहेगी, बैटिंग ऑर्डर भी मेरे हिसाब से यही रहनी चाहिए। हो सकता है कि टीम ग्लेन फिलिप्स को प्रमोट कर दे, because Glenn Phillips भी एक ओपनर है, तो हो सकता है कि फिलिप्स को ओपन, ओपन करवाया जा सकता है टॉम बेंटन के साथ। तो ये थोड़ा देख के चलोगे, फिलिप्स अगर ओपन कर जाए ना तो ये बंदा आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट फिर बन जाएगा। बात करें दोस्तों दो मैचेस में हुआ क्या, तो ऑब्वियसली जॉनी बेस्टो ने दोनों मैच में जबरदस्त बैटिंग करी थी, बट अवेलेबल नहीं है। टॉम बेंटन फर्स्ट मैच में फ्लॉप थे, बट सेकंड मैच में अच्छी रही थी, थर्टी फोर की पारी। बेन डकेट ने दोनों मैचेस में रन बनाए, अच्छे फॉर्म में लग रहे, टी टेन में भी अच्छे फॉर्म में लगे, सॉरी टी ट्वेंटी ब्लास्ट में भी अच्छे फॉर्म में थे और यहाँ पे भी अच्छे फॉर्म में लगे हैं। फिलिप्स का फॉर्म भी अच्छा है, फर्स्ट मैच ट्वेंटी थ्री बनाए थे फोर्टीन गेंदों में, सेकंड मैच में तीन रन पे नोट आउट रहे थे। जेम्स निशम ने फर्स्ट मैच में थर्टी रन की इलेवन बॉल में पारी खेली थी, अच्छी पारी खेली थी, सेकंड मैच में जीरो पे आउट हो गए थे। और इयन कॉकबेन थोड़ा नीचे बैटिंग करते, सेकंड मैच में नोट आउट रहे थे, फर्स्ट मैच में बारह बनाए थे सात गेंदों में।
बॉलिंग की बात कर ले मैट क्रिचली, दोनों मैचेस में इन्होंने विकेट्स निकाली, दो मैच में दो विकेट्स निकाल चुके हैं। डेविड पेन फर्स्ट मैच में कोई विकेट नहीं था, बट सेकंड मैच में इनको दो विकेट्स मिले थे। जैक बॉल दो मैच में दो विकेट्स निकाल चुके हैं, अच्छी बॉलिंग इन्होंने अब तक करी है। खईस अहमद को फर्स्ट मैच में फोर विकेट्स थी, बट सेकंड मैच में इनको कोई विकेट नहीं मिला था। फिलिप्स को कोई विकेट नहीं, right arm off break spin bowling करते और जेम्स निशम ने सेकंड मैच में तीन विकेट्स निकाले थे। तो देख के चलोगे यहाँ पे मेरे हिसाब से Jack Ball is very important bowler because ये लगभग विकेट ले जाते हैं हर मैच में। डेविड पेन ने T twenty T twenty blast में बहुत अच्छा परफॉर्म किया था। मैट क्रिचले ये जरूरत पड़ने में बैटिंग कर लेते, plus right arm leg break spinner और विकेट्स निकालते हैं लगभग, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये चार बॉलर्स मेरे हिसाब से पूरे आपको चार चार ओवर डालते हुए दिखेंगे और फिर बाकी बच्चे चार ओवर्स में जेम्स निशम और ग्लेन फिलिप्स ये दोनों मिलकर मेरे हिसाब से डालने चाहिए। दोस्तों हम डेविड लॉयड के स्टैट्स चेक कर लेते हैं जो मेरे हिसाब से ओपन कर सकते हैं, जरूरत पड़ने पर राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करते हैं। इनके स्टैट्स देखो 44, 29, 41, 21, 51, 11, 53, T twenty blast के स्टैट्स है तो रन अच्छे बने हैं, कंसिस्टेंटली रन बनाए, बड़ा बहुत बड़ा स्कोर नहीं आया बट स्टिल इन्होंने रन बनाए हैं। उसके जगह पे देखो यहाँ पे हो सकता है कि ल्यूस डिप्लॉय भी खेलते हुए दिखे, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन। इनके स्टैट्स भी देखो 48 not out, 58 not out, 57, 47, तो इन्होंने भी रन बनाए हुए हैं। तो दोनों में से आपको कोई एक खेलता हुआ आपको दिख सकता है। Ollie Pope obviously he is not available because ये भी टेस्ट सीरीज के लिए जा चुके हैं। दोस्तों अब बात करते हैं मैनचेस्टर ओरिजिनल्स की। तो आप लोग देख सकते हो इन्होंने अपने तीन मैचेस में से एक मैच ये लोग हारे थे, फिर ये जीते थे और लास्ट मैच इनका बारिश की वजह से बारिश की वजह से कैंसिल हो गया था, ठीक है। कुछ इस तरीके से प्लेइंग इलेवन रहेगी। इनका बड़ा प्लेयर रिटर्न जा चुका है Jos Buttler, obviously Jos Buttler भी आपको खेलते हुए नहीं दिखेंगे। इनके जगह पर मेरे हिसाब से फिलिप साल्ट और कॉलिन मुनरो ओपन करेंगे, जो क्लार्क वन डाउन आएंगे और फिर जो जॉस बटलर के जगह पर मेरे हिसाब से सैम हेन को खिलाया जा सकता है जो नंबर चार पे आएंगे। टॉम लेमन भी नंबर पाँच, कार्लोस ब्रैथवेट नंबर छः और उसके बाद जो भी प्लेइंग इलेवन रहेगी उसी हिसाब से रहेगी। लॉकी फर्ग्यूसन कम बैक करेंगे बिकॉज ये मेरे हिसाब से फिट हो चुके हैं, तो मेरे हिसाब से फ्रेड क्लासन के जगह पे आपको कम बैक करते हुए दिख सकते हैं। या फिर हो सकता है कि टीम किसी एक स्पिनर को कम कर दे बिकॉज ऑलरेडी तीन स्पिनर है टीम में, तो देर इज अ पॉसिबिलिटी कि टीम एक स्पिनर को कम करके लॉकी फर्ग्यूसन को खिला लेती है, थोड़ा देख के चलोगे। दोनों मैचेस में देखोगे जॉर्ज बटलर ने खूब ज़्यादा रन नहीं बनाए थे but still very important player, but ये अवेलेबल नहीं है तो ऑब्वियसली देखना ही नहीं है। फिलिप साल्ट ने जरूर 22 की पारी खेली थी सेकंड मैच में 11 बॉल में, वो भी मुश्किल पिच पे, तो देखो फॉर्म वैसे ठीक ठाक रहा है, हिट और मिस टाइप प्लेयर है। इंटरनेशनल मैचेस खेले पिछले कुछ समय में पाकिस्तान के अगेंस्ट, तो कॉन्फिडेंस के साथ आएंगे और बटलर ना होने की वजह से इन पे रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा होगी, देख के चलोगे। मुनरो की बात करें, वैसे उन्होंने नंबर चार पे बैटिंग करी थी बट मेरे हिसाब से यहाँ पे ओपन करेंगे। फॉर्म इनका ठीक रहा था, रन नहीं बने दोनों मैचेस में ज़्यादा कुछ, बट रन अच्छा कर सकते हैं। जो क्लार्क का डोमेस्टिक फॉर्म अच्छा रहा था बट दोनों मैचेस में कुछ ज़्यादा रन नहीं बने, पिच भी उतनी अच्छी नहीं थी बैटिंग के लिए, बट यहाँ भी रन बन सकते हैं। टॉम लेमन भी थोड़ा नीचे बैटिंग करते, एज ए फिनिशर खेलेंगे, सिक्सटीन बाय थे, सेकंड मैच में नॉट आउट रहे थे। कार्लोस ब्रैथवेट ने फर्स्ट मैच में थर्टी सेवन की बढ़िया पारी खेली थी, ऑलमोस्ट अपनी टीम को विन करवाया था। सेकंड मैच में चार रन बनाए थे, दो गेंदों में नॉट आउट रहे थे। कैल्विन हैरिसन ने फर्स्ट मैच में ट्वेंटी थ्री की पारी की थी सिक्सटीन बॉल में, ये भी बल्लेबाजी कर लेते हैं और मोस्टली आपको बॉलिंग से पॉइंट दे सकते हैं।
अब बात करते हैं बॉलिंग की, तो फ्रेड क्लासन दो मैच में उन्होंने चार विकेट्स निकाले हुए हैं, अच्छी बॉलिंग करी। टी ट्वेंटी ब्लास्ट में भी इनका फॉर्म बहुत ज़बरदस्त रहा था, अगर फिर से खेलते हुए दिखे तो देख के चलोगे। टॉम हार्टली को फर्स्ट मैच में दो विकेट थे, सेकंड मैच में कोई विकेट नहीं मिला था। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स से न्यू बॉल के साथ बॉलिंग जरूर करेंगे। स्टीवन फिन दो मैच में इनको मिली है तीन विकेट्स, इन्होंने अच्छी बॉलिंग करी है और डोमेस्टिक फॉर्म भी इनका अच्छा रहा था। मैथ्यू पार्किंसन दो मैच में पाँच विकेट्स, ये चार विकेट्स मिली थी इनको मैनचेस्टर में, वहाँ पे पिचेस बहुत अच्छी होती है स्पिनर्स के लिए। बाकी यहाँ पे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, but still is very important player. Calvin Harrison दो विकेट्स मिली थी इनको पिछले मैच में, बिकॉज मैनचेस्टर में मैच था। फर्स्ट मैच में कोई विकेट नहीं था। कार्लोस ब्रैथवेट फर्स्ट मैच में कोई विकेट नहीं था, बट सेकंड मैच में दो विकेट्स निकाले थे। टी ट्वेंटी ब्लास्ट इनका बहुत अच्छा रहा, अच्छा रहा था विथ बॉल, तो थोड़ा सा देख के चलोगे, बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। ग्रैंड लीग में कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। जो जॉस बटलर की जगह पे सैम हेन खेलने वाले हैं, इनके टी ट्वेंटी ब्लास्ट के स्टैट्स देखो तो 83 की एक अच्छी पारी आई थी, बाकी मैचेस में कुछ उतने ज़्यादा रन नहीं बन पाए थे। उसके बाद अगर लॉकी फर्ग्यूसन देखें तो टी ट्वेंटी ब्लास्ट के लॉकी फर्ग्यूसन के स्टैट्स देख सकते हो, अपने लास्ट मैच में चार विकेट्स निकाल के आए थे और कितने बड़े बॉलर आप लोग बहुत अच्छे से जानते हो, तो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। दोस्तों बना लेते हैं स्मॉल लीग की टीम, बट उससे पहले आपको बता दूं, देखो ये दोनों प्लेयर्स अवेलेबल नहीं है, ऑब्वियसली दोनों नहीं खेलने वाले हैं, बट इन दोनों का सिलेक्शन हाईएस्ट है, प्लस इनको पब्लिक कैप्टन वाइस कैप्टन भी करने वाली है, बट ये दोनों खेलेंगे नहीं, अभी पब्लिक को पता नहीं है। जैसे प्लेइंग इलेवन अनाउंस होगी दोनों नहीं दिखेंगे तो पब्लिक को समझेगा नहीं कि करा क्या जाए, बिकॉज दोनों बहुत इंपॉर्टेंट पिक्स है कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन से, तो इनके जगह पे लेना किसे, कैप्टन वाइस कैप्टन करना किसे, पब्लिक को समझ में नहीं आएगा, पब्लिक किसी के साथ भी आ सकती है, ठीक है। तो इसी वजह से बोल रहा हूँ कि ये मैच कुछ ज़्यादा ही रिस्की रहेगा स्मॉल लीग में। दैट्स वाई आप लोग क्या कर सकते हो, four member, seven member, fifteen member, twenty member, twenty five member, इस तरीके से खेल सकते हो। हेड टू हेड थ्री और थ्री मेंबर में अपना पैसा मत लगाना, वेस्ट हो सकता है, ठीक है, पहले मैं आपको बोल देता हूँ। तो इन दोनों को छोड़ देते हैं। विकेट कीपर सेक्शन में टॉम बेंटन, फिलिप साल्ट, मेरे हिसाब से दोनों आपको खेलते हुए दिखेंगे, दोनों मेरे हिसाब से अपनी टीम के लिए विकेट कीपिंग भी करेंगे। अभी के लिए हम लोग टॉम बेंटन को लेके चलेंगे, फिलिप साल्ट को भी हम लोग ले सकते हैं, मैं आपको आगे बताऊंगा। चलते बैटिंग सेक्शन में, देखो दोनों हिट और मिस है, दोनों फ्लॉप भी हो सकते हैं, दोनों हिट भी हो सकते हैं, दोनों में से कोई एक भी चल सकता है, कुछ बोल नहीं सकते क्योंकि ये रिलायबल प्लेयर्स नहीं है, ये हिट और मिस टाइप प्लेयर्स है। बैटिंग सेक्शन में Ben Duckett, Joe Clarke, Colin Munro, मैं तीनों को लेके चलूँगा। उसका ग्लेन फिलिप्स, मैं चारों को लेके चलूंगा। देखो ये चार पिक्स तो आपको हंड्रेड परसेंट प्लेइंग ओपोनेंट की टीम में दिखने वाले हैं, क्योंकि अगर ये दोनों नहीं खेलेंगे तब ये चारों को तो पब्लिक लेके ही जाएगी जरूर। अभी फिलिप्स का सिलेक्शन कम है, बट ऑटोमेटिकली उनका सिलेक्शन बढ़ जाएगा। टॉम लेमन भी देखो ग्रैंड लीग पिक बनेंगे, इनको रोटेट करके चलोगे, फॉर्म अच्छा है इनका, डोमेस्टिकली रन बना सकते हैं। इयन कॉकबेन दो मैच में कुछ ज़्यादा नहीं किया, बट स्टिल रोटेट कर सकते हो। बाकी जो दो प्लेयर्स, जो एक प्लेयर खेलने वाला है एज ओपनर, या तो डी लॉयड या फिर लुइस डुप्लॉय, जो भी खेलेगा जरूर ट्राई करना, बिकॉज ओपन करेगा। और मैंने आपको इनके स्टैट्स दिखाए थे। हाँ, फिलिप्स अगर ओपन कर दिया तो फिर वो अलग बात बनेगी, बट अगर इन दोनों में से जो भी खेलेगा वो ओपन करता है तो हंड्रेड परसेंट ग्रैंड लीग में ट्राई करना। सैमन को मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा, ऑली पॉप मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे। देखो क्यों रिकमेंड नहीं करो, बिकॉज ऑफ इनका फॉर्म, प्लेयर बहुत टैलेंटेड है, फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, एक ही मैच लगता है अच्छे फॉर्म में आने के लिए, तो ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में, ठीक है। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, James Neesham, Carlos Brathwaite obviously दोनों इंपॉर्टेंट पिक्स है, मैं दोनों को लेके चलूंगा।
मैट क्रिचले भी इंपॉर्टेंट है बिकॉज आपको बॉलिंग देते हैं, जरूरत पड़ने पे आपको एक सॉलिड बैटिंग भी दे देते हैं और विकेट्स ले जाते हैं जनरली, आपके क्रेड्स भी मैनेज हो जाते हैं। बट अभी देखो जॉस बटलर ने जॉनी बेयरस्टो नहीं है तो क्रेड्स के उतने इशूज़ है नहीं इस मैच में। जॉश कॉब है जो बॉलिंग प्लस आपको बैटिंग दोनों दे सकते हैं, इनको रोटेट कर सकते हो। बाकी आई डोंट थिंक कोई भी खेलेगा। चलते बॉलिंग सेक्शन में मैट पार्किंसन ओम्पेसली पी के मैं इनको लेके चलूँगा। उस वक्त खईस अहमद को लेना चाहते हो ले सकते हो। फर्स्ट मैच में चार विकेट्स थी, सेकंड मैच में कोई विकेट नहीं था, फिर से विकेट्स निकाल सकते हैं। Right arm leg break spinner है, अच्छे स्पिनर है और विकेट्स निकालने की हमेशा इनकी कोशिश होती है। फ्रेड क्लासेन, देखो इनका थोड़ा सा ना खेलने का ऊपर नीचे, लॉकी फर्ग्यूसन या फिर फ्रेड क्लासेन, मतलब लॉकी फर्ग्यूसन अगर रिटर्न आते हैं तो फ्रेड क्लासेन मेरे हिसाब से ड्रॉप हो सकते हैं, थोड़ा देख के चलोगे। फिन या फिर इन दोनों में से, या ये तीन प्लेयर्स से Fred Klaasen, Steven Finn, Tom Hartley, इन तीनों में से कोई एक ड्रॉप होगा, ठीक है। अगर फ्रेड क्लासेन ड्रॉप नहीं होते तो आप लोग इनको स्मॉल लीग में भी ले सकते हो, ठीक है। अभी के लिए स्टीवन फिन भी ले सकते हो बिकॉज ये भी आज विकेट्स निकाल रहे हैं। टॉम हार्टली मैं रिकमेंड नहीं करूँगा स्मॉल लीग के लिए, ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। मैं यहाँ पे जैक बॉल के साथ जा रहा हूँ because he is a wicket taker, लगभग विकेट्स लेके जाता है। जरूर पब्लिक इनको कम लाएगी बट मैं स्टिल इनके साथ जाना चाहता हूँ। और उसके बाद मैं जाऊँगा लॉकी फर्ग्यूसन के साथ, ऑब्वियसली खेलने वाले तो मैं इनके साथ जाऊँगा जरूर। डेविड पेन ने डोमेस्टिकली मतलब टी ट्वेंटी ब्लास्ट में बहुत अच्छा परफॉर्म किया था। काल्विन हैरिसन आपको बैटिंग भी देते हैं, आपको बॉलिंग भी देते हैं, ठीक है। बॉलिंग ऑप्शन बहुत सारे अच्छे बॉलिंग ऑप्शन है, तो कोई भी आके बंदा विकेट्स लेके जा सकता है और आपका ओपोनेंट किसी को भी ला सकता है। तो इस वजह से बोल रहा हूँ थोड़ा मैच रिस्की होने वाला है, तो टू मेंबर थ्री मेंबर में खेलने की थोड़ी सी कम कोशिश करोगे। हम लोग रिस्क लेके खेलेंगे तो हम लोग हायर मेंबर में ही खेलेंगे, ठीक है। अब इलेवन प्लेयर आपको लेना है, ठीक है। साढ़े नाइन क्रेड्स आपके पास बचते हैं, जो चाहे ले सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में खईस अहमद, फ्रेड क्लासेन जो भी खेले ले सकते हो। और सेक्शन मैट क्रिचले ले सकते हो जो विकेट्स जनरली ले जाते हैं, या फिर आप लोग अगर चाहो तो विकेट कीपर सेक्शन में फिलिप साल्ट ले सकते हो। तो अभी के लिए मैं फिलिप साल्ट को लेके कुछ इस तरीके से मेरी टीम बनाऊंगा। याद रखना मैच फिर से बोल रहा हूँ कि रिस्की होने वाला है। बॉलिंग ऑप्शन में बहुत अच्छे ऑप्शन है, आप जिसे चाहो उसे चाहे ट्राई कर सकते हो। सारे स्टैट्स आपके साथ में शेयर कर चुका हूँ। इवन फिलिप साल्ट को ड्रॉप करके भी आप लोग एक्स्ट्रा बॉलर ले सकते हो, इवन टॉम बेंटन को ड्रॉप करके भी आप लोग एक्स्ट्रा बॉलर को ले सकते हो। अब बात आती है दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टनसी की। जॉनी बेयरस्टो, जॉर्ज बटलर दोनों अवेलेबल नहीं है, तो पब्लिक ऑब्वियसली मैंने स्टार्टिंग में ही बोल दिया कि किसी के साथ भी पब्लिक आ सकती है। मोस्टली पब्लिक जाएगी कॉलिन मुनरो के साथ, ग्लेन फिलिप्स के साथ, टॉम बेंटन के साथ। पब्लिक मोस्टली इन तीनों को ट्राई कर सकती है बिकॉज तीनों को पब्लिक थोड़ा सा जानती भी है। बेन डकेट को ट्राई कर सकती है बिकॉज दोनों मैचेस में रन बने तो इनके पॉइंट्स आपको पब्लिक को ज़्यादा दिखेंगे, तो उस हिसाब से बेन डकेट के साथ भी पब्लिक जा सकती है। अभी के लिए क्या करते हैं, कॉलिन मुनरो को कैप्टनसी देते हैं और वाइस कैप्टनसी यहाँ पे जेम्स नीशम को देते हैं। मेरा मन था कार्लोस ब्रैथवेट को कैप्टनसी देने का, पर थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की बन जाएगा। बट हाँ, थोड़ा सा रिस्की लीग्स में मैं इनको कैप्टनसी जरूर दूंगा बिकॉज ये विकेट्स ले सकते हैं, जरूरत पड़ने में बैटिंग कर सकते हैं, तो ये हम लोग ट्राई कर सकते हैं। अभी के लिए captaincy Colin Munro, vice captaincy James Neesham. Phillips open करेंगे तो मैं फिलिप्स को कैप्टनसी या फिर वाइस कैप्टनसी दे दूंगा, ये मैं ट्राई कर सकता हूँ मेरी टीम में। बेन डकेट का फॉर्म अच्छा है तो आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी ग्रैंड लीग्स में आपके दोनों कैप्टन वाइस कैप्टन अलग अलग टीम में जरूर होने चाहिए बिकॉज हिट और मिस टाइप प्लेयर जो भी चलेगा आपको बड़ा करता हुआ दिखेगा। बाकी लॉकी फर्ग्यूसन को ग्रैंड लीग में कैप्टन ट्राई करना, कार्लोस ब्रैथवेट, जेम्स नीशम आपके हंड्रेड परसेंट ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर होने चाहिए अलग अलग Teams में।
दोस्तों सेम टीम बनाई है जो माई ड्रीम इलेवन पे टीम बनाई थी, कोई भी चेंज नहीं। जस्ट यहाँ पे विकेट कीपर सेक्शन में जो क्लार्क का नाम है, ग्लेन फिलिप्स का नाम है, तो आपको ऊपर नीचे टीम दिखेगी। बाकी सेम टीम है, कैप्टन वाइस कैप्टन के सजेशन मेरे वही रहेंगे जो मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूँ, ठीक है। और फाइनल टीम Telegram Channel पे मिलेगी, because according to playing eleven batting order हमारी फाइनल टीम जरूर चेंज होगी, कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज हो सकते हैं। तो मैं मेरी फाइनल टीम Telegram Channel पे अपलोड अपडेट कर दूंगा। Telegram Channel की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। दोस्तों अब तक हंड्रेड बहुत ज़बरदस्त रहा है हमारे लिए और हम लोग यही कोशिश करते रहेंगे। तो यार वीडियो को लाइक करना बहुत अच्छा लगता है, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो पे कमेंट कर दो, अच्छा लगेगा। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.